हाय friends, आज हम देखने वाले हैं house paint से रिलेटेड कि अगर आप हाउस को पेंट करते हैं तो उसमें टोटल कॉस्ट कितनी आती है, उसमें मटेरियल्स कितना लगता है और वहाँ पर लेबर चार्ज कितना लगता है और उसका रेट क्या है मटेरियल्स का, सारा हम कैलकुलेशन इस वीडियो में करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि 200 स्क्वायर फीट हाउस को हम पेंट करते हैं तो उसमें कितना पैसा लगता है। तो पूरा कैलकुलेशन हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि अगर आप डबल कोट पुट्टी लगाते हैं तो उसका रेट क्या है, टोटल पुट्टी कितना लगेगा। और आगे हम देखेंगे कि सिंगल कोट अगर आप प्राइमर लगाते हैं तो प्राइमर कितना लगेगा और इसका रेट कितना है, सब डिटेल्स में हम देखने वाले हैं। आगे और देखेंगे कि डबल कोट पेंट लगाते हैं तो पेंट कितना लगेगा और पेंट का रेट कितना है, सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो friends, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ-साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो सबसे पहले आपको यह देख लेना है कि कितने एरिया का आपको पेंट करवाना है, उसका आपको कैलकुलेशन कर लेना है कि कितना एरिया है आपका। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ आपको, मेथड यही रहेगा, आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि 2000 स्क्वायर फीट अगर आप पेंट करते हैं, इतना एरिया है आप 2000 स्क्वायर फीट का, तो उसमें कितना इन्वेस्टमेंट आएगा सारा हम देखेंगे। पुट्टी, प्राइमर, पेंट का टोटल कॉस्ट कितना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है कि 2000 स्क्वायर फीट आपका टोटल एरिया है। टोटल एरिया में से जो विंडो और डोर लगे हैं उसकी साइज कैलकुलेशन करके उसमें से माइनस आपको कर देना है। तो यहाँ पर हमारा डोर है चार बाई सेवन का एक डोर है, जितने भी डोर है आपका इसमें कैलकुलेशन कर लेना है। तो अट्ठाईस स्क्वायर फीट है हमारा डोर का साइज और विंडो हमने दो ली है तीन बाई चार की, तो बारह बारह स्क्वायर फीट के हमारे विंडो है। क्योंकि यहाँ पर हमको पेंट नहीं करना है तो टोटल एरिया में से जो विंडो डोर के जितना भी स्क्वायर फीट में आ रहा है उसमें से आपको क्या कर देना है, माइनस कर देना है। तो यहाँ पर हमारा विंडो प्लस डोर का टोटल साइज है वो आपको कैलकुलेशन कर लेना है। तो यहाँ हमारा अट्ठाईस प्लस बारह प्लस बारह, तो यहाँ पर बावन स्क्वायर फीट में हमको पेंट नहीं करना है। तो बावन स्क्वायर फीट आपको क्या करना है, टोटल एरिया में से आपको माइनस कर देना है। तो 2000 माइनस बावन तो हमारा बचेगा 1948 स्क्वायर फीट। तो टोटल आपको क्या करना है, 1948 स्क्वायर फीट में आपको क्या करना है, पेंट करना है। तो टोटल कॉस्ट हमको निकालना है 1948 स्क्वायर फीट का। तो यही हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि पुट्टी लगेगी तो डबल कोट पुट्टी लगेगी, तो इसका कैलकुलेशन हम करते हैं। तो फॉर एग्जांपल 12 से 16 स्क्वायर फीट में एक के जी यूज़ होता है पुट्टी। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि वन के जी चौदह स्क्वायर फीट में यूज़ होता है।
अब आगे क्या है कि टोटल एरिया अपना कितना है, यहाँ पे हमारा 1948 स्क्वायर फीट है टोटल एरिया। तो उसमें आपको डिवाइडेड कर देना है कि 14, तो आ जाएगा हमारा एक सौ उनचालीस दशमलव वन फोर के जी आपको कितना लगेगा, पुट्टी लगेगा। तो अब आगे क्या करना है हमें कि जो पुट्टी रेट है हमें मार्केट में आप अलग-अलग हो सकता है, जगह के हिसाब से ज़्यादा कम का भी पुट्टी आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं 25 रुपये पर के जी यहाँ पर मैं रेट ले रहा हूँ पुट्टी का। तो यहाँ पर एक सौ उनचालीस दशमलव वन फोर हमको क्या के जी लगेगा पुट्टी। तो यहाँ पर क्या करना है, तो उसमें रेट का मल्टीप्लाई कर देना। तो पुट्टी हमारा आ जाएगा तीन हज़ार चार सौ अठहत्तर पॉइंट फाइव रुपये हमारा पुट्टी लगेगा। आगे हम देखते हैं प्राइमर। सिंगल कोट अगर प्राइमर लगाते हैं तो इसका कॉस्ट कितना आएगा। तो यहाँ पर एक लीटर प्राइमर जो है 125 से 135 स्क्वायर फीट में यूज़ होता है। तो यहाँ पर एक लीटर जो है 130 स्क्वायर फीट में हम यहाँ पर ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमको क्या करना, 1948 हमारा टोटल एरिया है, तो उसमें डिवाइडेड कर देना है 130 का, तो हमारा आ जाएगा यहाँ पर चौदह दशमलव नाइन एट लीटर हमको क्या लगेगा, प्राइमर लगेगा। तो प्राइमर का रेट है जो हमारा है एक सौ चालीस रुपये पर लीटर हम यहाँ पर ले लेते हैं। अगर आप प्राइमर अच्छा यूज़ करते हैं तो ज़्यादा इसकी प्राइस हो सकती है। तो यहाँ पर हमारा है चौदह दशमलव नाइन एट लीटर हमको क्या लगेगा, प्राइमर लगेगा, तो एक सौ चालीस रुपये रेट है। तो यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा दो हज़ार सत्तानवे रुपये आएगा हमारा प्राइमर का प्राइस। टोटल हमको प्राइमर लगेगा दो हज़ार सत्तानवे रुपये का। तो आगे हम देखते हैं कि पेंट का कॉस्ट कितना आएगा। अगर हम डबल कोट पेंट करते हैं तो इसमें कॉस्ट कितना आएगा। पेंट जो है पिचासी से 95 स्क्वायर फीट में यूज़ होता है एक लीटर। तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कि 90 स्क्वायर फीट में यूज़ हो जाता है एक लीटर। टोटल एरिया में से 90 का डिवाइडेड कर देंगे तो आ जाएगा इक्कीस दशमलव सिक्स फोर लीटर हमको क्या लगेगा, पेंट लगेगा। तो यहाँ पर हम पेंट का रेट की बात करें तो अगर आप हाई पेंट यूज़ करते हैं तो आपकी प्राइस भी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन यहाँ पर मैं दो सौ रुपये पर लीटर का यूज़ कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर इसका हम कैलकुलेशन करते हैं। तो इक्कीस दशमलव सिक्स फोर इंटू क्या कर देना है दो सौ, तो हमारा आ जाएगा चार हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये का हमको क्या लगेगा, यहाँ पर पेंट लगेगा। तो इस प्रकार से आप इसको निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम टोटल कैलकुलेशन कर लेते हैं कि पुट्टी प्राइमर प्लस पेंट, तो यहाँ पर चौंतीस सौ अठहत्तर प्लस दो हज़ार सत्तानवे प्लस तिरतालीस सौ अट्ठाईस, तो ये हमारा इनको प्लस कर देना है तो टोटल मटेरियल्स का कॉस्ट आ जाएगा। तो नौ हज़ार नौ सौ तीन रुपये का हमको मटेरियल्स लगेगा। तो आगे हम देखते हैं कि लेबर चार्ज कितना लगेगा।
तो इसका भी हम कैलकुलेशन कर लेते हैं। दोस्तों जगह के हिसाब से लेबर का चार्ज अलग-अलग हो सकता है। यहाँ पर मैं सेवन रुपये स्क्वायर फीट यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो टोटल एरिया है हमारा 1948 यहाँ पर हमारा पेंट होगा। तो हमारा रेट क्या है, सात रुपये पर स्क्वायर फीट, तो इसमें मल्टीप्लाई कर देना है तो हमारा आ जाएगा तेरह हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये हमारा क्या है, लेबर चार्ज लगेगा। तो इस प्रकार से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो इसके बाद में हमारा टोटल कॉस्ट आएगा पेंट प्लस लेबर चार्ज तेईस हज़ार पाँच सौ उनचालीस रुपये। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए।